जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है आज के इस लाइव स्ट्रीमिंग में, जहां हम नए बैच की शुरुआत कर रहे हैं, टारगेट 2025 2025। जिन युवाओं ने अपने उज्जवल भविष्य के सपने को साकार करने के लिए पब्लिक सर्विस कमीशन को चुना है, उनको शुभकामनाएं, बधाई। और साथ ही एक जो प्लानिंग है कि हम कैसे सही तरीके से चलें, सही स्ट्रेटजी क्या हो, क्योंकि इस लक्ष्य को प्राप्त करना ये असंभव नहीं है, लेकिन कठिन ज़रूर है। और कठिन को सरल बनाना ये एक ही तरीके से पॉसिबल है, वो सही स्ट्रेटजी, सही रणनीति, अनुशासनात्मक तरीके से चीज़ों को आगे बढ़ना, और ये चीज़ें लगातार होती रहें तो ये जो कठिन शब्द था ये भी सरल में बदल जाता है। खैर, बस एक शब्द समझे, सरल और कठिन। थोड़ा सोच के बताएं कि सरल क्या है और कठिन क्या है, तो एक आंसर अपने आप आपके जहन में आएगा। जिसके बारे में हमको जानकारी है वो सरल है, जो नहीं जानते हैं वो कठिन है। तो सरल कठिन इससे अलग कोई बात ही नहीं। अब इस क्रम में देखा जाए कि हमारी टीम का काम क्या होगा, इस कठिन को सरल में बदलना। दरअसल आयोग ने सही प्रशासनिक अधिकारियों के चयन के लिए एक एग्ज़ाम डिसाइड किया हुआ है। उस एग्ज़ाम में कुछ कोड्स हैं जिसको आप सिलेबस कहते हैं। इस सिलेबस को डिकोड कर दिया जाए तो यहाँ से आपकी वो जर्नी स्टार्ट होती है जो सफलता के मार्ग में है, और वो जो कठिन था वो सरल में कन्वर्ट होने लगता है। तो कठिन को सरल बनाना ये पहला उद्देश्य होगा टीम कौटिल्य का, जिसके लिए आप और हम जुड़ रहे हैं उस एग्ज़ाम की तैयारी के लिए, जिसका नाम है MPPSC, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग सिविल सर्विसेज। थोड़ा समझते हैं बैकग्राउंड में सिविल सेवा। दरअसल मिलिट्री सेवा, सिविल सेवा दो प्रकार की शासकीय सेवाएं हैं। जो मिलिट्री सर्विसेज है इससे हट के देखते हैं तो सिविल सेवाएं हैं। लोकतांत्रिक व्यवस्था में जो पब्लिक वेलफेयर है ये पूरी जिम्मेदारी लोक सेवकों की है, और इसलिए जब लोक सेवा आयोग है जब आपके चयन के लिए ऐसे एग्ज़ाम के सिलेबस को डिज़ाइन करता है तो उनकी पूरी मानसिकता होती है कि सही उस युवा को इस एग्ज़ाम के माध्यम से चयनित किया जाए जो ethically, historically, administrative point of view से, इकोनॉमिकली हर समझ को अपने पास जहन में रखता हो और उसके आधार पे जनता के समस्याओं का समाधान कर सकता हो, नीतियों का क्रियान्वयन कर सकता हो। और इसलिए जो सिलेबस है उसको सही तरीके से समझना, उसको डिकोड करना, और तब जाकर फिर बारी आती है कि हम कैसे इस एग्ज़ाम को क्लियर करेंगे। लोक सेवा आयोग की जो ये एग्ज़ाम है तीन फेज़ में है, प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू, जैसा कि आपको जानकारी है। दरअसल ह्यूमन ब्रेन के जो तीन लेयर हैं उनको चेक करने के लिए तीन प्रकार के एग्ज़ाम हैं। प्रारंभिक परीक्षा आपके बेसिक इन्फॉर्मेशन को चेक करता है। प्रीलिम्स में आपको आंसर देना नहीं होता, सिर्फ पहचानना होता है, है ना। चार में से कौन सा ज़्यादा सही है वो आपका सही आंसर होगा और यहाँ से चयन की शुरुआत होती है। मेंस में आपको अपना ओपिनियन डाल के एक राय कायम करनी होती है कि सही है गलत है, इसकी आलोचना कैसे करेंगे, समालोचना क्या होगी। इस आधार पर जब आप देखते हैं तब वो मेंस का आंसर राइटिंग स्किल के माध्यम से आपकी मुख्य परीक्षा नॉलेज लेवल पर तैयारी होती है। थर्ड फेज इंटरव्यू है जहां आपको अपनी बुद्धिमत्ता का परिचय देना होता है और इस बुद्धिमत्ता के माध्यम से ही आप प्रूव करते हैं कि हाँ, आप इस पद के डिजर्विंग कैंडिडेट हैं। तो पहला पड़ाव ये है MPPSC का प्रीलिम्स, प्रारंभिक परीक्षा, जिसकी शुरुआत हम आज से कर रहे हैं। प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू, ये पूरा का पूरा जो सिस्टम है, हम 12 महीने का एक पैकेज तैयार कर रहे हैं जिसमें एक साल के अंदर ये पूरी तैयारी आपको कंप्लीट करा दी जाएगी। तो जिस हम शुरुआती दौर की बात कर रहे हैं MPPSC prelims, उसके सिलेबस को आज समझते हैं ताकि जब इस रास्ते पे चलें तो आपके माइलस्टोन्स क्लियर रहें कि कहाँ कहाँ से हम किस एग्ज़ाम को शनैः शनैः आगे बढ़ते हुए किस टॉपिक को पढ़ेंगे और कैसे इसको कंप्लीट करते चलेंगे। तो सिलेबस का मैं आपके सामने एनालिसिस रख रहा हूँ। और एक बात ध्यान रखें कि 10 यूनिट हैं। आयोग ने कुछ वर्षों में एक पैटर्न तैयार कर लिया कि 10 अगर यूनिट हैं तो 10-10 क्वेश्चन सबसे दे देगा, लेकिन ऐसा कोई थंब रूल नहीं है कि हमेशा ऐसा हो। पहले कई बार ऐसा हुआ कि किसी एक सब्जेक्ट के नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा थे, कुछ के कम थे, पर पिछले एग्जाम में उन्होंने सबको इक्वालिटी के साथ डेमोक्रेटिक वे में 10-10 का बांट देना, ये एक छोटा सा एग्जाम्पल है जिसमें आयोग अपनी रणनीति लगातार बदलता है। और इस बार आयोग ने 2024 में सिलेबस भी बदल दिया है, सिलेबस भी चेंज कर दिया है। और चेंज्ड सिलेबस के अनुसार अब एक बेनिफिट ये है कि आपकी जो कंपटीशन है, आपका जो प्रतिस्पर्धा है वो फ्रेश है। अब आपसे कोई सीनियर जूनियर नहीं हो सकता, सिलेबस नया है तो तैयारी भी नहीं होगी। तो आइए सिलेबस को डिकोड करते हैं और समझते हैं कि कैसे हम इसको आगे बढ़ाते हैं। एक क्वेश्चन अभिनव पांडे का आ रहा है कि एक्सपेक्टेड एग्जाम डेट प्रीलिम्स 2025 में कब होगा। मान के चलिए कि जो इस साल का डेट है सेम उसके आसपास ही रहेगा, शायद ये अप्रैल या मई इसके आसपास प्रीलिम्स निर्धारित हो जाना चाहिए, क्योंकि आयोग ने अपना जो कैलेंडर देना स्टार्ट किया है इसमें तैयारियां चल रही हैं कि अब ये ईयरली बेसिस पे इसको रेगुलर किया जाए और ये जो प्रॉब्लम्स हैं जो टाइम का था इसको सॉल्व किया जाए। जो सिलेबस का पहला पार्ट है इसकी शुरुआत होती है इतिहास से। देखिए एक बात समझें कि होमो सेपियंस सेपियंस वह प्रजाति है जो लगातार विकास करते चलता है, आगे बढ़ते चलता है और एक समय के बाद पीछे पलट के देखता है कि क्या ये मैं ही हूँ जिसने इतना विकास किया, इतनी तरक्की की। और जब ये पीछे पलट के देखता है तो इसी देखने की प्रक्रिया के अध्ययन को ही आप इतिहास कहते हैं, हिस्ट्री। जो इतिहास है, अब पिछले बार के जो ट्रेडिशनल हिस्टोरिकल सब्जेक्ट्स थे, जो टॉपिक्स थे, उसको कुछ चेंज करते हुए इनोवेटिव आइडियाज़ के साथ जो किया गया, ये भारत की गौरवशाली परंपरा को आगे बढ़ाते हुए ये इतिहास को गौरवान्वित करने वाला बनाया गया है। जो प्रारंभिक सिलेबस थे प्री मेंस इंटरव्यू के लिए, तीन पार्ट हिस्ट्री के, एंशियंट, मेडाइवल एंड मॉडर्न। ये तीनों चीज़ों को बेसिकली से डिवाइड किया गया था कि प्रीलिम्स में प्राचीन काल का पढ़ाई होगा, मेडाइवल में मध्यकालीन जो आक्रामक से लेकर मुगल काल तक का होगा, और मॉडर्न इंडिया में ब्रिटिशर्स का आगमन, फ्रीडम स्ट्रगल इस पार्ट में होंगे। पर नहीं, नए सिलेबस में एक एक टॉपिक को ओपन कर दिया गया है, जहां आयोग द्वारा अपनी मंशा भी जाहिर कर दी गई है कि आप किस प्रकार के टॉपिक्स को डिटेल्ड स्टडी करें और ये जो स्टडी करेंगे उसका पैटर्न किस प्रकार से हो, किन बातों को हम स्पेशली एम्फेसाइज करें। रितु जैन पूछ रहे हैं कि ये क्लास होगी क्या? हाँ, क्लास ही स्टार्ट कर रहे हैं भाई। खैर, जो क्वेश्चन है आपका, हाँ आंसर है यस, स्टार्ट हो रही है क्लास। खैर, मैं अभी सिलेबस पे आता हूँ वापस। अगर आप ध्यान से देखें तो सिलेबस का मैं आपको डिटेल बताते चलूँ अगर, तो ये जो पहला टॉपिक था भारत का इतिहास, इसमें जो टॉपिक है वह संकल्पना एवं विचार, कॉन्सेप्ट एंड आइडियाज़। किस चीज़ के कॉन्सेप्ट, थोड़ा ध्यान से देखें तो इस बार इस टॉपिक को उन्होंने ओपन करके आपके सामने रख दिया है ताकि आपको पढ़ने का जो माइलस्टोन है वो भी क्लियर रहे। भारतीय प्राचीन ज्ञान परंपरा, प्राचीन ज्ञान की परंपरा, दरअसल भारतीय ज्ञान किस लेवल पे रहा ये सोचने की ही बात है कि भारत विश्व गुरु के नाम से जाना जाता था, ये आप हमेशा सुनते आए होंगे, लेकिन ये समझना पड़ेगा कि विश्व गुरु का नाम पड़ा क्यों था, क्यों इसको विश्व गुरु कहा जाता था। ये तभी क्लियर होगा जब आप इस स्टडी को थॉरोली, जब आप आत्मसात करते हुए स्टडी करेंगे तब समझ पाएंगे कि नॉलेज की क्या स्ट्रेटजी रही है। क्योंकि हुआ क्या कि मॉडर्न इंडिया में जब ब्रिटिशर्स का आगमन हुआ तो एजुकेशन सिस्टम इनके हाथ में था और इन्होंने जो पढ़ाया हम उसी चीज़ को आज तक पढ़ते चले आए। हमने अपने प्राचीन परंपराओं को गौरवान्वित करते हुए कभी स्टडी नहीं किया, लेकिन आयोग के इस प्रकार सिलेबस को चेंज करना ये बहुत सकारात्मक परिवर्तन है कि हम इतिहास को नए डायमेंशन में, एक नए दृष्टिकोण के साथ देख पाएंगे, जहां उन बातों को पढ़ना होगा जो शायद अभी तक सामान्य पढ़ाई में, ग्रेजुएशन में या स्कूल में ये बात नहीं की जा रही थी। यहाँ भारतवर्ष, वेद, उपनिषद, आरण्यक, ब्राह्मण ग्रंथ, षड दर्शन, स्मृतियाँ, ये जो टॉपिक्स है ना, ये सब दरअसल एक एक अपने आप में पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट्स हैं, अध्याय है भारतीय संस्कृति का, जिसने भारत को भारत बनने में हेल्प किया है। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि एक एक टॉपिक को जब तक आप स्टडी नहीं करते तब तक भारत के भारतीयता और उसकी महानता का आप भान भी नहीं कर पाते। ये जो तरीके हैं जिसके माध्यम से आप सिलेबस को समझेंगे, ये स्टडी करेंगे और भारत की परंपराओं की जड़ों तक पहुंचेंगे, और ये डेफिनेटली आपकी समझ के साथ साथ भारतीय सांस्कृतिक व्यवस्था को भी उन स्टूडेंट्स तक पहुंचाएगा जो भारत के भारत भारत भाग्य विधाता इसके कर्मधारक हैं।
ये बात को पहुँच स्टडी करना डेफिनेटली ये इस, जब इसको कोई स्टडी करेगा तो एक बात और समझिए कि सिलेबस में आने से अब इस पर रिसर्च होगा, इस पर पुस्तकें लिखी जाएंगी और ये जो पुस्तकें हैं अब डेफिनेटली जब रिसर्च होगा तो कुछ और बातें सामने आएंगी जो भारतीय इतिहास को नए डायमेंशंस देंगे। तो जो पहला टॉपिक है भारतीय ज्ञान परंपरा, इसमें तीर्थंकर, बोधिसत्व, पंच महायज्ञ, जो सामाजिक व्यवस्था में पढ़े जाने वाले कर्मकांड, ये सारी चीज़ें हिस्टोरिकल पैटर्न पे हैं ताकि आप साक्ष्यों के साथ इन बातों का स्टडी कर सकें। दूसरा टॉपिक आपके पास जो है प्राचीन एवं मध्यकालीन भारत के इतिहास की प्रमुख विशेषताएं, घटनाएं एवं प्रशासनिक, सामाजिक व आर्थिक व्यवस्थाएं। आप एक बात देखिएगा, यहाँ सिलेबस में युद्धों और सिर्फ राजनीतिक बातों को नहीं रखी गई है, यहाँ इम्पोर्टेंस दिया गया है उस कल्चरल डायमेंशन को, उनकी विशेषताओं को, जिसके आधार पर भारत भारत बनता है। जबकि इतिहास में स्टूडेंट सिर्फ डरता इसलिए था क्योंकि जितने अटैक्स, आक्रमण हैं, जो आक्रमण हैं उन आक्रमणों के बाद जो युद्ध है, क्या यही इतिहास था? क्या उन डेट्स को याद रखना काम था? बिल्कुल नहीं। इतिहास के उन डायमेंशंस को छोड़ दिया गया था जिसके आधार पर भारत की गरिमा में जो निर्माण है, जो आगे बढ़ना है, जो प्रक्रियाएं हैं, निर्धारित होती थी। अब इस क्रम में जो सिलेबस है, फिर से देखें एक बार, प्रमुख विशेषताएं, विशेषताओं में डेफिनेटली आप सिर्फ युद्धों को नहीं पढ़ेंगे बल्कि उन चीज़ों को पढ़ेंगे जो विशेष रूप से भारत को, भारतीयता की बात करते हैं। दूसरा पॉइंट इसमें घटनाएं, उनकी प्रशासनिक, सामाजिक, आर्थिक व्यवस्थाएं। यहाँ डेफिनेटली आप क्रिएटिविटी के साथ सकारात्मक चीज़ों को स्टडी करने वाले हैं जो मध्यकालीन भारत में भी होगा, जबकि इससे पहले मध्यकाल का मतलब सिर्फ अटैक्स और उसके आक्रमणों और उन नीतियों की बात थी जो समाज में विद्वेष फैलाता हो। लेकिन यहाँ से उन चीज़ों को हटाना डेफिनेटली एक भारत के लिए या भारतीय समाज के लिए सकारात्मक प्रयास होगा। नेक्स्ट, भारत के सांस्कृतिक विरासत, कला प्रारूप, साहित्य, पर्व एवं उत्सव। अब एक पॉइंट ये भी समझें कि जब आप देखते हैं कि राजनीतिक इतिहास का वेटेज कम हो गया है तो किस चीज़ को जोर या ध्यान देना पड़ेगा। यहाँ बात की जा रही है उन चीज़ों की जिसमें कला, साहित्य, पर्व, उत्सव, ये पूरी तरह से कल्चरल डायमेंशन की बात करता है। साहित्य, साहित्य समाज का दर्पण है और भारत, प्राचीन भारतीय साहित्य अगर आप ध्यान से देखें, हालांकि अधिकतर लेखक विदेशी हैं, लेकिन उन्होंने साहित्य का दर्पण, ये जो समाज का दर्पण है साहित्य में दिखाया है, जहां हम उसकी परंपराओं को समझते हैं। जब आप भारत का कभी भ्रमण करने का चांस मिले तो आप प्रैक्टिकली देखेंगे कि जिस तरीके से मंदिरों का निर्माण है, जो लोगों की मानसिकता है, वो कहीं अलग तरीके से है। लेकिन जब आप इतिहास पढ़ते हैं तो वो पूरी तरह से रिफ्लेक्ट नहीं करता, ना इतिहास समाज के अंदर दिखता है, ना समाज के वो आर्किटेक्चर इतिहास में दिखते हैं। यहाँ उस द्वंद्व को हटाते हुए एकात्मकता स्थापित की गई है कि भारतीय विरासत का जो प्रारूप है आपको कहाँ दिखता है, यहाँ के डेफिनेटली उस वास्तुकला में, यहाँ के मंदिरों में, यहाँ के आर्किटेक्चर में। तो जब आप इन चीज़ों को स्टडी करेंगे तो डेफिनेटली आप उसके साइंटिफिक अप्रोच को समझ पाएंगे कि इतना बड़ा मंदिर बनना उस समय ये कैसे पॉसिबल था। अगर आपके पास साइंटिफिक अप्रोच नहीं होता तो ये इतने बड़े निर्माण भी नहीं हुए होते। तो इन चीज़ों को आपके सिलेबस में जोड़ना डेफिनेटली ये पॉजिटिव अप्रोच है, जहां आप भारत की गौरवशाली परंपरा को समझ पाएंगे। 19वीं एवं 22वीं शताब्दी में सामाजिक तथा धार्मिक सुधार आंदोलन। देखिए ये जो धार्मिक सुधार आंदोलन है, अगर इसको आप तीन पार्ट में बांटें तो प्राचीन काल, मध्यकाल, आधुनिक काल, तीनों बार सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन दिखेंगे। प्राचीन काल में जब बुद्धिज़्म और जैनिज़्म स्टार्ट होता है तभी सुधार दिखते हैं। मध्यकाल में जैसे ही आ, देखा जाए कि भक्ति काल और सूफी काल चालू होता है, फिर ये सुधार चालू हो जाते हैं। मॉडर्न इंडिया, राजा राम मोहन राय, विभिन्न प्रकार के जो आर्य समाज, ब्रह्म समाज की स्थापना यहाँ से स्टार्ट हो जाते हैं। तो समय में लगातार आप देखेंगे कि प्राचीन, मध्य, आधुनिक ये परिवर्तन लगातार हुए हैं। तो यहाँ स्पेशली 19वीं एवं 20वीं शताब्दी के जो सामाजिक सुधार आंदोलन हैं, इनको प्राथमिकता रखा गया है जो आपके सिलेबस में। यहाँ ब्रह्म समाज से लेकर राजा राम मोहन राय, विवेकानंद, इन सब का क्या योगदान था आधुनिक भारत के निर्माण में, आपको उस वे में स्टडी करना पड़ेगा। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, स्वतंत्रता संघर्ष एवं भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। एक पॉइंट आपको समझना पड़ेगा, पूरी जिम्मेदारी के साथ ये बात कह रहा हूँ कि ये सिलेबस में भले कितना ही डिटेल दिख रहा हो, नंबर ऑफ क्वेश्चंस हमेशा इस टॉपिक से ज़्यादा आए हैं, इसलिए ये अकेला टॉपिक है ना, स्वतंत्रता संघर्ष एवं भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, ये अकेला टॉपिक बाकी सब पर भारी है नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करें तो, क्योंकि भारत का निर्माण भारत के साथ तब तक पॉसिबल है जब स्वतंत्रता संघर्ष एवं राष्ट्रीय आंदोलन को समझा जाए। इसलिए इस टॉपिक को पढ़ते समय ध्यान रखिएगा, इसका वेटेज ज़्यादा होने वाला है। नेक्स्ट, स्वतंत्रता के पश्चात भारत का एकीकरण एवं पुनर्गठन। ये स्वतंत्रता पश्चात जो भी घटनाक्रम है जिसमें हम वैश्विक तौर पे भारत के उभरते हुए देखते हैं, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट की बात हो या फिर क्षेत्रीय संगठनों की बात हो, भारत ने अपने आप को वापस वही पुराने तरीके से स्टेब्लिश करना स्टार्ट किया जो गुलामी से पहले तक नहीं हो पा रहा था। इसलिए ये जो शब्द है एकीकरण एवं पुनर्गठन, भारत का एकीकरण पुनर्गठन जो टॉपिक है, ये कल्चरली, इकोनॉमिकली, धार्मिक, चाहे विश्व योग दिवस की शुरुआत होना एक छोटा सा एग्जाम्पल क्यों ना हो, ये भारतीयता को विश्व वैश्विक तौर पे पहचान मिलना है और हम उसी परंपरा को वापस स्टेब्लिश कर रहे हैं जो प्राचीन काल में देखते आए थे। तो जो भारतीय इतिहास है उसका जो डिटेल डिस्क्रिप्शन देखिएगा तो प्राचीन काल, मध्यकाल, आधुनिक काल नहीं, बल्कि स्पेसिफिक उन टॉपिक्स को आगे कर दिया गया जिसको आपको डिटेल्ड पढ़ना है और उसके माध्यम से आपके जो क्वेश्चन हैं तय किए जाएंगे। नंबर वन पे भारतीय इतिहास था, सेकंड पे मध्य प्रदेश का इतिहास, संस्कृति एवं साहित्य। दरअसल चूंकि आपको मध्य प्रदेश में रह के ही जन कल्याणकारी कार्यों को करना है और ये जन कल्याणकारी कार्य मध्य प्रदेश के संदर्भ में किया जाना है, इसलिए इस टॉपिक का एक विशेष महत्व है, मध्य प्रदेश का इतिहास, संस्कृति एवं साहित्य।
भारत का इतिहास अपने आप में एक टॉपिक है, लेकिन मध्य प्रदेश का इतिहास देखिए क्या होता है, जब कभी आप किसी क्षेत्रीयता का इतिहास पढ़ें, चाहे वो किसी ज़िले की बात कर लें, बघेलखंड, बुंदेलखंड, निमाड़, इन सब का जब आप इतिहास पढ़ते हैं तो वो अतिशयोक्तिपूर्ण मिलेगा। दरअसल हर एरिया में कोई ना कोई राजा था, राजवंश था, और उनका जो तरीका था वो अपने तरीके से काम किया, लेकिन जब इंडियन हिस्ट्री पढ़ते हैं तब उसमें उनका वेटेज नज़र नहीं आता। इस टॉपिक का स्पेशल इंपॉर्टेंस उन स्टूडेंट्स के लिए है जो एमपी के मूल निवासी हैं। डेफिनेटली उनको एक्स्ट्रा एज मिलेगा इस टॉपिक से, क्योंकि जो यूपी, बिहार, राजस्थान या दिल्ली से जो स्टूडेंट्स आएंगे उनके पास मध्य प्रदेश के लोकल जानकारियाँ उतनी नहीं होंगी, उनको स्टडी ज़्यादा करना पड़ेगा अगर उस लेवल पे आना है तो। जबकि जिस एरिया में आप रहते हैं वहाँ की बेसिक जानकारियाँ, किंवदंतियाँ हम बचपन से सुनते आते हैं, तो कई बार होता ही है उसका बेनिफिट मिल जाता है। इसलिए ये टॉपिक देखिएगा कि आपको MPPSC में एक्स्ट्रा एज दिलवाएगा। कोशिश कीजिएगा कि ये टॉपिक्स आपके पास अच्छे से रहें। चंद्र को जय हिंद मेरी ओर से भी। आपके जो मैसेज आ रहे हैं मैं देख रहा हूँ, लेकिन जब कभी लगेगा कोई रेलेवेंट क्वेश्चन में उसका आंसर दे दूंगा। अदरवाइज मैं प्रयास कर रहा हूँ कि आज ये syllabus आपको डिकोड कर दूँ, ताकि जब आप रणनीति बनाएं अपने स्टडी की तब वो उस वे में चलता रहे। इसमें जो विषय है आपके पास थोड़ा ध्यान से देखें। मध्य प्रदेश के इतिहास की महत्वपूर्ण घटनाएं, प्रमुख राजवंश, स्वतंत्रता आंदोलन में मध्य प्रदेश का योगदान। दरअसल ये एक अंडर रेटेड टॉपिक है कि मध्य प्रदेश का योगदान, क्योंकि जब कभी आप देखते हैं मध्य प्रदेश का क्या योगदान था तो दो तीन घटनाक्रमों के अलावा ज़्यादा नज़र नहीं आता। पर इस पर अब अगर बुक्स लिखे जाए तो रिसर्च होगा और डेफिनेटली जो योगदान है वो सामने नजर आएगा। प्रमुख कला एवं स्थापत्य कला। मध्य प्रदेश एक ऐसा राज्य है जहां कला और स्थापत्य कला के इतने सारे एग्जाम्पल्स हैं जो कई राज्यों से मध्य प्रदेश को अलग करता है, लेकिन स्टडी में, स्कूल्स में, कॉलेजेस के यूनिवर्सिटीज़ में यहाँ syllabus में इनका न होना ये खलने वाली चीज़ थी। पर मुझे लगता है कि लोक सेवा आयोग ने जिसमें में शामिल किया है, शायद यूनिवर्सिटीज़ भी इस टॉपिक को syllabus के रूप में शामिल करेंगे और डेफिनेटली जब इसका स्टडी होगा, रिसर्च होगा, तो मध्य प्रदेश के कई ऐसी बातें सामने आएंगी जो कला और स्थापत्य कला में मध्य प्रदेश को स्थापित करने वाली होंगी। प्रमुख जनजातियां एवं उनकी बोलियां। ये जो टॉपिक है प्रमुख जनजातियां एवं उसकी बोलियां, एक मजे की बात है कि दसवें यूनिट के रूप में पूरा ट्राइबल हिस्ट्री को पूरा डिटेल्ड वे में रख दिया गया है। यहाँ भी टॉपिक में नाम है, इसको थोड़ा शॉर्ट में स्टडी कर लेंगे। यहाँ दसवां टॉपिक पूरा का पूरा जनजातियों पर ही है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, प्रमुख त्यौहार, लोक संगीत, लोक कलाएं एवं साहित्य। प्रमुख साहित्यकार एवं उनकी कृतियां। देखा जाए तो दोनों टॉपिक ऑलमोस्ट सेम है। साहित्य, साहित्यकार, उनकी कृतियां आपस में जुड़े हुए हैं। मध्य प्रदेश के प्रमुख धार्मिक, सांस्कृतिक एवं पुरातात्विक पर्यटन स्थल, ये भी कायदे से देखा जाए तो कला, स्थापत्य कला से जुड़ा हुआ टॉपिक है। विश्व धरोहर स्थल, सांची से लेकर जितने भी नए टॉपिक्स जुड़ते जा रहे हैं। और प्रमुख जनजातीय व्यक्तित्व, दरअसल इस टॉपिक में कई जो पॉइंट्स हैं ना, वो डुप्लीकेशन नज़र आएगा आपको। अगर इनको सही तरीके से नोट्स बनाएं तो इतना एलेबोरेटेड नहीं दिखेगा, बल्कि कॉम्पैक्ट हो सकता है। तो ध्यान दीजिएगा, जैसे कई टॉपिक मैंने बताया, जनजाति अलग से टॉपिक है, साहित्यकार, साहित्य है ना, धरोहर स्थल, पर्यटन, जनजातीय व्यक्तित्व, फिर जनजातियाँ, कई टॉपिक आपस में मिले हुए हैं, लेकिन आयोग ने इसको अलग अलग करके अपनी मंशा जाहिर कर दी है कि डिटेल स्टडी करना पड़ेगा, क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चन से आने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। तो मध्य प्रदेश, इतिहास, संस्कृति और साहित्य। तीसरा टॉपिक है भारत का भूगोल। इससे पहले सिलेबस में जियोग्राफी था, जिसमें वर्ल्ड जियोग्राफी, फिजिकल जियोग्राफी, इनका भी वेटेज हुआ करता था, लेकिन लास्ट एग्जाम में MPPSC ने इस चीज़ को हटा दिया, वर्ल्ड जियोग्राफी आपके सिलेबस में नहीं है। बावजूद इसके आपको विश्व का भूगोल बेसिक स्टडी करना पड़ेगा, क्योंकि इसकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप ही तब होगी जब आप बेसिक स्ट्रक्चर समझेंगे। तो फिजिकल ज्योग्राफी और वर्ल्ड ज्योग्राफी बेसिक स्टडी करना पड़ेगा, तभी आप भारत के इस ज्योग्राफी को समझ पाएंगे। हालांकि जियोग्राफी को मैं हमेशा मदर ऑफ ऑल सब्जेक्ट कहता हूँ, क्योंकि जैसा भूगोल होगा वैसा ही इतिहास होगा, जैसा भूगोल इतिहास होगा वैसे वहाँ के संविधान बनेंगे, जैसा हो इतिहास भूगोल और संविधान होगा वैसे ही इकोनॉमी डेवलप होगी। वास्तविकता यह है कि इसको पहले नंबर पे इंपॉर्टेंस देना चाहिए आपके स्टडी के दौरान, क्योंकि इसकी समझ आपको इतिहास भी समझने में हेल्प करेगा। तो देखिए इसमें क्या क्या टॉपिक्स हैं जिसके आधार पे आपको स्टडी करना है। पहला टॉपिक है पर्वत, पहाड़, पठार, नदियां और झीलें, mountains, hills, plateau, rivers and lakes. कुल मिला के फिजिकल ज्योग्राफी का वो पार्ट जो एमपी इंडिया के लेवल पे आपको पढ़ना है। दूसरे नंबर पे जलवायु की घटनाएं, जो क्लाइमेट फेनोमेना है, जिसमें अल नीनो, ला नीना है ना, दक्षिणी दोलन, पश्चिमी विक्षोभ, ये दरअसल ऐसे शब्दावलियां हैं जो प्री मेंस दोनों में काम किए हैं और इनके कारण ही भारत का जो जलवायु है इतना स्पेसिफिक और स्पेशल हो जाता है। इसलिए ये जलवायु की घटनाएं इंपॉर्टेंट रखती हैं। इनके साथ ही जुड़ा होता है आपका मानसून, मानसून की व्यवस्थाएं, उसके होने वाले प्रभाव। नेक्स्ट है प्राकृतिक संसाधन, क्योंकि जैसा मानसून होगा वैसे प्राकृतिक संसाधन में वन होगा। भारत में वन के प्रकार, खनिज और जल संसाधन। अगला टॉपिक एग्रीकल्चर से जुड़ता है, प्रमुख फसलें, उससे जुड़ा हुआ खाद्य सुरक्षा, हरित क्रांति, द्वितीय हरित क्रांति और उसकी रणनीतियाँ। यानी एग्रीकल्चर जो इकोनॉमी में प्राथमिक क्षेत्र होगा वो टॉपिक आपको नेशनल रिसोर्स ग्रुप में नजर आता है, मेजर क्रॉप्स में। नेक्स्ट, ऊर्जा के पारंपरिक और गैर पारंपरिक स्रोत। जो पारंपरिक स्रोत है इसमें कोयला, पेट्रोलियम आदि चीज़ें आती हैं, जबकि गैर पारंपरिक में पवन ऊर्जा और सौर ऊर्जा जैसी चीज़ें हैं। अगर इस टॉपिक को देखो तो एनर्जी आपका एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो ज्योग्राफी का इंपॉर्टेंट पार्ट भी है। भारत में प्राकृतिक खतरे और आपदाएं, दरअसल एक प्रशासनिक अधिकारी के रूप में आपको हमेशा आपदा प्रबंधक के रूप में सामने आना पड़ेगा, इसलिए आपदाओं और उनके बारे में जानकारी होना और आपदाओं के साथ साथ उनकी समस्याओं के समाधान, ये सारी चीज़ें आपके ट्रेनिंग के भी पार्ट होंगे और सिलेबस में जोड़ दिया गया है। तो प्रमुख चक्रवात, खतरे, आपदाएं टॉपिक है। नेक्स्ट जो टॉपिक है वो जनसंख्या वृद्धि, वितरण घनत्व, ग्रामीण एवं नगरीय प्रवास। दरअसल इस टॉपिक को भी स्पेसिफिक कर दिया गया है। जो डेमोग्राफिक प्रोफाइल है, जनगणना, क्योंकि 11 में जनगणना नहीं हुआ था, सॉरी 21 में जनगणना नहीं हुआ था, इसलिए 11 के आधार पर सारी चीज़ें चल रही हैं और जो सारी बातें हैं वो जियोग्राफी के अंतर्गत स्पेसिफिक कर दी गई हैं। तो ये जो टॉपिक्स हैं ये फिजिकल जियोग्राफी के पार्ट हैं और इंडियन जियोग्राफी के भी। तो जब आप इसको स्टडी करना पड़ेगा तो वर्ल्ड कॉन्टेक्स्ट में करेंगे तो याद करना ईजी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। कोई क्वेश्चन अगर रिलेवेंट आए तो प्लीज़ मुझे बता दीजिएगा, मैं आंसर देते चलूँगा, है ना। सिलेबस से रिलेटेड हो क्वेश्चन तो ही बताइएगा मुझे। नेक्स्ट, अगला जो टॉपिक है वो है मध्य प्रदेश का भूगोल। जो भारत का भूगोल था उसको ही मिनीचर तैयार कर लो, जूम इन करके आ जाओ तो ये स्टार्ट हो जाता है आपका मध्य प्रदेश के भूगोल के रूप में, है ना। तो वन, वनोपज, नदियाँ, पहाड़, मैदान, मैदान, पठार, जलवायु, ऋतुएं, मतलब जो चीज़ें आपको इंडियन कॉन्टेक्स्ट में पढ़ा हुआ था उसको ही मध्य प्रदेश के विशेष संदर्भ में स्टडी करना पड़ेगा। और फिर से एमपी के टॉपिक्स मध्य प्रदेश पहले भी पढ़ते रहे हैं और नंबर ऑफ क्वेश्चंस मध्य प्रदेश से ज़्यादा आते रहे हैं। इस बार सिलेबस में इसको एलेबोरेट कर देना फिर से इसके वेटेज को बढ़ा रहा है, है ना। जो स्पेशल टॉपिक्स इसमें देखा जाए तो मध्य प्रदेश के प्रमुख उद्योग, ऊर्जा के पारंपरिक गैर पारंपरिक स्रोत, ये इंडियन इकोनॉमी के भी पार्ट हैं, एमपी के इकोनॉमी के भी पार्ट हैं और साथ ही साथ जियोग्राफी के भी। ये जो टॉपिक्स हैं इनको देखिएगा, population growth, distribution and density, urbanisation, तो ये जो चीज़ें हैं स्पेशलाइजेशन, स्पेशल विशेषताएं भी हैं और समस्याएं भी। तो जिस वे में क्वेश्चन आएगा वैसा आंसर आपको देना पड़ेगा, प्रीलिम्स में भी और मेंस में भी। इंटरव्यू में भी क्वेश्चन इनसे बनते हैं, तो इसको स्टडी करते समय फैक्चुअल और कॉन्सेप्चुअल दोनों पकड़ रखिएगा। नेक्स्ट टॉपिक है भारत एवं मध्य प्रदेश की संवैधानिक व्यवस्था। थोड़ा सा इस, इस टॉपिक पे अगर ध्यान दिया जाए तो मध्य प्रदेश की संवैधानिक क्यों रखा, ये थोड़ा समझने वाली बात है। हालांकि भारत का संविधान है तो भारत की संवैधानिक व्यवस्था एमपी में भी लागू है और एसडी चलता है, लेकिन एमपी का स्पेशल एक पॉइंट जोड़ देना फिर से इशारा है कि मध्य प्रदेश की राजनीतिक व्यवस्थाओं का स्पेशल देखें, क्योंकि अगर वहाँ से क्वेश्चन डेप्थ में आया तो फिर से मध्य प्रदेश के मूल निवासियों को एक्स्ट्रा एज मिलने का चांस होगा। क्या है सिलेबस में, ध्यान से देखें जरा। जो पहला टॉपिक है, चूंकि संविधान निर्माण हुआ तो संविधान सभा, कंस्टिट्यूएंट असेंबली, यहाँ से बात स्टार्ट की गई है। संघीय कार्यपालिका जिसमें राष्ट्रपति और संसद को स्पेशली पढ़ना पड़ेगा। फिर न्यायपालिका जिसमें सर्वोच्च न्यायिक व्यवस्था है। आर्टिकल 368 संवैधानिक संशोधन अगला पॉइंट रखा गया है। फिर यहाँ से स्टार्ट होता है वो जिसके लिए संविधान बनाया गया था, दैट मीन्स भारत नागरिकों के लिए मौलिक अधिकार एवं कर्तव्य, और साथ ही गवर्नमेंट के लिए जो काम है राज्य के नीति निदेशक तत्व, है ना।
DPS, directive principles of state. Next point, राष्ट्रीय एवं प्रादेशिक संवैधानिक आयोग एवं संस्थाएं। ये जो टॉपिक है आयोग एवं संस्थाएं, इससे पहले के सिलेबस में एक कंप्लीट यूनिट था, लेकिन इस बार सिलेबस से इसको बहुत कट शॉर्ट करते हुए एक पॉइंट के रूप में बस जोड़ दिया गया है, पर सिलेबस में आज भी ये विद्यमान है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश की संवैधानिक व्यवस्था, इसमें राज्यपाल, मंत्रिमंडल, विधानसभा, उच्च न्यायालय सब आ जाएंगे। पंचायती राज सिस्टम नेक्स्ट टॉपिक है। और जो लास्ट टॉपिक है स्पेसिफिक है, वो है गुड गवर्नेंस, मध्य प्रदेश में सुशासन या अभिशासन व्यवस्था। तो गवर्नेंस सिस्टम को थोड़ा डिटेल स्टडी करना पड़ेगा एमपी के परसेप्शन से, ताकि आप इसके सुशासन को क्लियर कर पाएँ। कोई क्वेश्चन? ज्योग्राफी में साइंस में कुछ टॉपिक सिमिलर हैं, जैसे एनर्जी सोर्सेज मैनेजमेंट, सर क्या स्टडी अप्रोच रहेगा? एक बात समझना कि ज्योग्राफी में एक क्वेश्चन आया आर्यन शर्मा का, मैं उसको थोड़ा डिटेल कर देता हूँ कि ज्योग्राफी और साइंस में कुछ टॉपिक सिमिलर लगते हैं। ऐसे कई टॉपिक हैं जो ज्योग्राफी में हैं और साइंस में भी। इसका मैं सबसे पहला एग्जांपल ले लेता हूँ, जो अंतरिक्ष है ये दोनों में पढ़े जाते हैं। सोलर सिस्टम ज्योग्राफी का भी पार्ट है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी का भी, पर दोनों में डिफरेंस क्या है समझना। जब कोई टॉपिक आप साइंस में पढ़ते हैं तो वो साइंस में रिसर्च पर बेस्ड होता है। अगर आज रात को किसी वैज्ञानिक ने टेलीस्कोप से नए ग्रह की खोज कर ली तो कल साइंस एंड टेक्नोलॉजी का पार्ट बन जाएगा, लेकिन जब तक विश्व भौगोलिक परिषद उसको मान्यता ना दे दे वो जियोग्राफी का पार्ट नहीं बनेगा। सिमिलरली एनर्जी, जो ऊर्जा है, साइंस में उससे रिलेटेड रिसर्च पढ़े जाएंगे, जबकि ज्योग्राफी में उसके उपलब्ध संसाधन, संसाधन उपयोग करने का तरीका कितना अवेलेबल है, इस पर बात की जाएगी। तो कई बार टॉपिक देखने में सेम लगता है पर पढ़ने का जो डायमेंशन है वो थोड़ा सा चेंज हो जाता है। इसलिए टॉपिक सेम है नो डाउट, पर जब आप नोट्स बनाएं या बुक्स में स्टडी करें तो इस डायमेंशन छूट ना जाए, ध्यान रखिएगा, है ना। क्वेश्चन ठीक था। नेक्स्ट, अगला टॉपिक है भारत एवं मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था, economy of India and MP. ये जो इकोनॉमी है इसमें एमपी को थोड़ा ज़्यादा वेटेज दिया गया है, लेकिन एमपी की इकोनॉमी को समझने के लिए इंडियन इकोनॉमी को समझना ही पड़ेगा और बेसिक इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट को समझें। मध्य प्रदेश के इन टॉपिक को पढ़ना पॉसिबल नहीं होगा, इसलिए थोड़ा कोशिश कीजिएगा कि कॉन्सेप्चुअली डिटेल्ड स्टडी करते हुए एमपी के फैक्ट्स को, इनके आंकड़ों को साथ में नोट्स में शामिल करें। तो बेसिक, कॉन्सेप्चुअल और एमपी के फैक्ट्स, ये तीन चीज़ का कॉम्बिनेशन आपको इस मध्य प्रदेश के अर्थव्यवस्था में नंबर दिलाने में हेल्प कर सकता है। टॉपिक देखें इसमें भी, भारतीय अर्थव्यवस्था में मध्य प्रदेश की वर्तमान स्थिति। इस टॉपिक में आपको सब चीज़ों में एमपी का रैंक निकालना पड़ेगा, स्पेशली कृषि में, दलहनी फसलों में, उद्योग में, जो भी काम चल रहा है उसमें एमपी का क्या स्टेटस है। यानी इंडियन ज्योग्राफी पढ़ना पड़ेगा, एमपी का ज्योग्राफी पढ़ना पड़ेगा और साथ ही उसमें उसका तुलना करते हुए बाकी राज्यों की तुलना में मध्य प्रदेश किस रैंक में है और क्यों है, ये भी स्टडी आपको अपने सिलेबस में जोड़ना पड़ेगा। तो भारतीय अर्थव्यवस्था में मध्य प्रदेश की वर्तमान स्थिति, ये special current affairs based topic हो जाएगा, ध्यान रखें। मध्य प्रदेश की जनसंख्या व मानवीय संसाधनों का विकास, शिक्षा, स्वास्थ्य एवं कौशल, जितने भी स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम एमपी में चल रहे हैं वो उनके डेटा, उनके रिजल्ट्स, ये सारी चीज़ें इसका इंटीग्रल पार्ट हो जाएंगी। सतत विकास लक्ष्यों में मध्य प्रदेश की प्रगति, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, जो योजनाएं चल रही हैं उनमें से कितनी योजनाएं सस्टेनेबल डेवलपमेंट की हैं और फिर से उसमें एमपी का जो स्टेटस है वो ऑल ओवर इंडिया किस रैंक में आ रहा है, कौन सी योजनाएं सक्सेसफुली चल रही हैं और बाकी राज्यों से क्या तुलना है, इस वे में पढ़ेंगे तब ये टॉपिक आपका कंप्लीट होगा। मध्य प्रदेश में कृषि, उद्योग, एमएसएमई एवं अधोसंरचना का विकास, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट टॉपिक फिर से एमपी के स्पेशल पर्सपेक्टिव में है, इसलिए ध्यान रखिएगा कि ये जो भी टॉपिक्स हैं इनको आप जब स्टडी करेंगे तो बाकी राज्यों से तुलना करते हुए भारत में एमपी की स्थिति, ये हमेशा ध्यान रखना पड़ेगा। आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश एक स्पेशल टॉपिक है जहां ODOP one district one product, इसको स्पेसिफिकली स्पेसिफिकली अंडरलाइन कर दिया गया ताकि आप किस राज्य, किस जिले में कौन सा उत्पाद है उसको प्रॉपर वे में स्टडी कर सकें और क्या योजनाएं चल रही हैं, इन योजनाओं के रिजल्ट्स क्या हैं, है ना। बौद्धिक संपदा अधिकार, ये टॉपिक जोड़ दिया गया, लेकिन स्पेशली मध्य प्रदेश के संदर्भ में। दरअसल अगर आप स्टडी करें तो मध्य प्रदेश में जितने भी प्रकार के बौद्धिक संपदा अधिकारों का संरक्षण है, चाहे वो पेटेंट्स की बात करें, कॉपीराइट्स की बात करें, ये बहुत ज़्यादा फाइल नहीं हो रहे थे, लेकिन अभी जागरूकता के बाद इसमें एक नया लहर दिखाई दे रहा है। एमपी में इंदौर, भोपाल, जबलपुर, ग्वालियर जैसी जगहों पर लगातार नए संपदा अधिकारों पर पेटेंट की डिमांड की जा रही है और ये जो नया चेंज है इसने इस टॉपिक को जोड़ने के लिए शायद आयोग को भी मोटिवेट किया हुआ कि इस पर और रिसर्च या स्टडी किया जाए ताकि बौद्धिक संपदा अधिकारों में मध्य प्रदेश को एक स्पेशल पोजीशन मिल सके। नवीन प्रवृत्तियां भारतीय अर्थव्यवस्था में क्या क्या हैं? कृषि, उद्योग एवं सेवा क्षेत्र। देखिए प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र एवं तृतीय क्षेत्र, ये तो टॉपिक रहा है, लेकिन इसमें नवीन प्रवृत्तियां क्या हैं, ये करंट अफेयर बेस्ड टॉपिक होगा जिसमें आपको एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री और सर्विस में नए चीज़ों को जोड़ना है, स्टडी करना है। नेक्स्ट अगला है संस्थाएं, जिसमें बैंकिंग सेक्टर है, रिजर्व बैंक, वाणिज्यिक बैंक, सेबी, गैर वित्तीय संस्थाएं और ये टॉपिक्स हैं। भारत के विदेशी व्यापार की नीतियां, जी ट्वेंटी, सार्क एवं आसियान। कुल मिला के जो लास्ट टॉपिक है भारत का विदेशों से आर्थिक संबंध पर जुड़ता है, जहां संगठन और जो नीतियां हैं उस पर बात की जाएंगी। तो जो छठवां टॉपिक था भारत एवं मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था, economy of India and MP, इसमें आपको बेसिक कॉन्सेप्ट्स, इंडियन इकोनॉमी और उसका एमपी से रेलेवेंसी, इस पैटर्न पे आपको स्टडी करना पड़ेगा और तब जाके आपको इकोनॉमी में आपकी पकड़ मजबूत हो पाएगी। तो जो छः टॉपिक्स हम बात कर चुके हैं, आउट ऑफ टेन सिक्सटी परसेंट हो चुका, चार टॉपिक और बचे हुए हैं, तो थोड़ा फास्ट एनालिसिस कर लेते हैं, फिर आपके जो क्वेश्चंस होंगे मैं उसका आंसर देने का प्रयास करता हूँ। नेक्स्ट टॉपिक, सातवें नंबर पर है साइंस एंड टेक्नोलॉजी, विज्ञान, पर्यावरण एवं स्वास्थ्य, तीन चीज़ों को एक साथ मिला दिया गया, साइंस, एनवायरनमेंट एंड हेल्थ, ये तीनों चीज़ों को मिला के टॉपिक बन गया आपका नंबर सेवन। इसमें क्या क्या चीज़ें पढ़ेंगी, पढ़ने की हैं, देखें जरा। इसमें विज्ञान की प्रमुख शाखाओं का प्रारंभिक ज्ञान, दैट मीन्स बेसिक नॉलेज की जितनी शाखाएं हैं, दरअसल किस विषय के कौन जनक है, ये भी इसका ही पार्ट बन जाता है। तो देखें जरा इसमें preliminary knowledge of main branches of science, तो कौन कौन से हैं ऐसे मेन ब्रांचेस? डेफिनेटली जीवित और निर्जीव दो प्रकार को देखोगे तो जीवित में आपको बॉटनी और जूलॉजी मिलेगा और निर्जीव में आपको केमिस्ट्री और फिजिक्स मिलेगा। तो फिजिक्स केमिस्ट्री अघोषित तरीके से आपके सिलेबस में शामिल है, हाईलाइटेड नहीं है, पर इस इशारे में आपको चारों टॉपिक बेसिक पढ़ना ही पड़ेगा, उसके अलावा बाकी चीज़ें। नेक्स्ट, भारत के प्रमुख वैज्ञानिक संस्थान एवं उपलब्धियाँ। कायदे से देखा जाए तो इसरो, डीआरडीओ, ये सारी जितनी भी संस्थाएं हैं, है ना, ये सब और उनकी उपलब्धियां, मतलब करंट अफेयर्स को फिर जोड़ दिया गया कि इसमें क्या क्या चीज़ें हैं, क्या नए काम हो रहे हैं। उपग्रह एवं अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, अंतरिक्ष विज्ञान के क्षेत्र में भारत की उपलब्धियां, ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी का वो पोर्शन हो गया। दरअसल अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी का इंपॉर्टेंस इसलिए ज़्यादा है क्योंकि पिछले एक दशक में कंप्यूटर और मोबाइल टेक्नोलॉजी ने आपके जीवन को प्रभावित किया है, और ये जो प्रभाव है डेफिनेटली अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के कारण है, इसलिए इसको समझना पड़ेगा। ये बेसिक स्टडी का पार्ट है, सिलेबस में जोड़ दिया गया है। नेक्स्ट, मानव शरीर संरचना, ये जूलॉजी का पहले भी इंपॉर्टेंट पार्ट हुआ करता था, स्ट्रक्चर ऑफ ह्यूमन बॉडी, जैसे पार्ट्स ऑफ बॉडी, अस्थि तंत्र और तंत्र, ये सारी चीज़ें इसके ही पार्ट हैं। कायदे से इसके बाद का भी जो टॉपिक है वो इसके अंदर ही शामिल हो जाता है। पोषण, आहार, पोषक तत्व एवं कुपोषण, ये शरीर संरचना में ही पार्ट आ जाता है, जहां आप जो भोजन और डाइजेस्टिव सिस्टम का स्टडी करते हैं। फिर अनुवांशिक रोग, सिकल सेल एनीमिया, एनीमिया, उसका कारण, प्रभाव, निदान। जब आप ब्लड पढ़ते हैं तो ब्लड से रिलेटेड डिजीज़ में वो भी आ जाता है, जो मानव शरीर संरचना का एक इंटीग्रल पार्ट है। फिर उसके बाद टॉपिक चेंज होता है, जहां आप स्टडी करते हैं गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ की। अगर देखा जाए तो मानव शरीर संरचना के अंतर्गत ये टॉपिक पहले भी शामिल थे, पर ओपन करके बाहर कर देना ये शो करता है कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहाँ से इन डेप्थ आने के चांस हैं। वैसे ही अगला जो टॉपिक है ये हेल्थ पर गवर्नमेंट की योजनाओं से रिलेटेड है। स्वास्थ्य नीति एवं कार्यक्रम, संक्रामक रोग, रोकथाम, सूचक, ये टॉपिक फिर से गवर्नमेंट की योजनाओं से रिलेटेड है, जबकि ये साइंस का पार्ट था। नेक्स्ट, सतत विकास की अवधारणा एवं एसडीजीज, ये जो सतत विकास है ये पिछले कुछ वर्षों में लगातार आपके सिलेबस का पार्ट बना है। ये आप इकोनॉमी में भी पढ़ते हैं जहाँ सस्टेनेबल डेवलपमेंट और रेगुलर डेवलपमेंट को इंपॉर्टेंस दिया गया है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी में भी इसको रखा गया है क्योंकि सतत विकास एक ऐसी अवधारणा है जो निरंतरता को दिखाता है, निरंतरता इकोनॉमिकली भी और साइंटिफिकली भी, तो इसलिए टॉपिक यहाँ रख दिया गया। पर्यावरणीय कारक, परिस्थितियाँ एवं जैव विविधता, प्रदूषण, प्राकृतिक आपदाएं एवं प्रबंधन, ये फिर से एक सरकारी व्यवस्थाओं और योजनाओं का अप्रोच फिर से दिखाता है जहां आप गवर्नमेंट के पॉलिसीज़ और प्रबंधन को देखेंगे। नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं आठवें नंबर पर, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय मध्य प्रदेश के समसामयिक करंट अफेयर्स जो टॉपिक है, अब उसकी बात की जाए। तीन प्रकार करंट अफेयर्स आपके सामने हैं, अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय और मध्य प्रदेश। तो तीनों ही चीज़ों में देखो करंट अफेयर्स दरअसल कुछ नहीं बल्कि जो बेसिक सब्जेक्ट्स है उसका अपडेशन मात्र है। तो बेसिक सब्जेक्ट्स क्या हैं? Number one history, geography, science technology, polity और इकोनॉमी। इन पांच विषयों में नया क्या हो रहा है यही करंट अफेयर्स है और यही आपके पास रख भी दिया गया। ये पांचों चीज़ों में राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय और एमपी लेवल पे क्या हो रहा है। नेक्स्ट, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी। दरअसल ये पिछले साइंस में भी मैंने आपको बताया था जब आपको मैं इस टॉपिक पर रखा था, है ना, कि प्रमुख वैज्ञानिक संस्थाएं, उपग्रह, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, अंतरिक्ष विज्ञान, इससे ही रिलेटेड टॉपिक आपके पास फिर से आ गया है सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी। इसमें आपको कंप्यूटर और वो सारी चीज़ें जो साइंस टेक्नोलॉजी का बेसिक था आपको फिर से यहाँ पर रिपीटेड नजर आएगा। इलेक्ट्रॉनिक एवं संचार प्रौद्योगिकी, robotics, artificial intelligence, cyber security, e governance. E governance फिर से गवर्नमेंट की योजनाओं का स्टडी है, तो ध्यान रखिएगा। इंटरनेट तथा सोशल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म्स, इंटरनेट के माध्यम से ही सारी चीज़ें चल रही हैं, इसलिए आपको देखना पड़ेगा कि इंटरनेट और ये टॉपिक सूचना संचार प्रौद्योगिकी का इंटीग्रल पार्ट है। तो ये जो नौ टॉपिक हो गए आपके पास, और लास्ट एक टॉपिक बचता है मध्य प्रदेश की जनजातियाँ। ये फिर से एक प्रयास है एमपी के मूल निवासियों को एक्स्ट्रा एज देने के लिए। अगर आप मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं तो इनमें से कुछ चीज़ों को बेसिकली बचपन से देखते सुनते आते हैं और तब जाकर लगता है कि हाँ इसमें चांस आपके पास एक्स्ट्रा होगा जब आप बाकी मध्य प्रदेश के बाहर के लोगों से कम्पीट करने के लिए तैयार रहें। दूसरी ओर मध्य प्रदेश के बाहर के लोगों को थोड़ा एक्स्ट्रा स्टडी करना पड़ेगा ताकि वो इस पर मध्य प्रदेश के लोकल निवासियों से कम्पीट कर सकें। तो दोनों के लिए स्पेशल प्रोविजंस हैं। तो इसमें क्या क्या टॉपिक्स हैं देखा जाए ज़रा। आपके पास जो टॉपिक्स हैं उसमें जनजातियों का भौगोलिक विस्तार, संबंधित इससे संबंधित वैज्ञानिक प्रावधान, प्रमुख जनजातियाँ, पिछड़ी जनजातियाँ, घुमंतु जातियाँ, है ना, जनजातीय संस्कृति, परंपराएं, स्वतंत्रता आंदोलन में योगदान और लोक संस्कृति, लोक साहित्य, कुल मिलाकर हर वो डायमेंशन जो एक सभ्य तथाकथित सभ्य समाज के हैं वो सब जनजातियों के लिए भी सेम पैटर्न पे एप्लीकेबल कर दिया गया, ताकि एमपी के रूट कल्चर को हम स्टडी कर पाएँ। और सिलेबस में जोड़ना निश्चित रूप से एक सराहनीय प्रयास है, जहां मध्य प्रदेश के कल्चर को हम ज़मीनी लेवल पर, ग्रामीण स्तर पर जाकर समझ पाएंगे। और इस समझ को प्रशासनिक अभ्यर्थियों के दिमाग में डालना डेफिनेटली एक संवेदनशीलता जगाएगा। और ये संवेदनशीलता जब आप ग्राउंड में जाकर काम करेंगे तो निश्चित रूप से आपके लिए सहायक होने वाला है। तो इन टॉपिक्स को जब पढ़ें तब ये समझ के पढ़िएगा कि आपके राज्य के उन लोगों की विशेषताएं हैं जिनके बीच आपको जाके काम करना है। ये वो ट्राइब्स हैं जिनको आपकी सबसे ज़्यादा आवश्यकता है, क्योंकि आप भारत भाग्य विधाता अगर हैं तो डेफिनेटली इन लोगों के लिए ही जन कल्याणकारी कार्य करने हैं। तो इनके कल्चर को, इनके साहित्य को, इनकी व्यवस्थाओं को समझना आपको एक संवेदनशीलता बढ़ाएगा और ये संवेदनशीलता प्रशासन में अति अनिवार्य चीज़ों में से एक है। तो ये जो दस टॉपिक थे इनको मैं अगर समअप कर दूं तो पांच बेसिक विषय हैं। हिस्ट्री इंडिया का, एमपी का, जियोग्राफी इंडिया का, एमपी का, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, प्रमुख संस्थाएं एवं प्रमुख अचीवमेंट्स, पॉलिटी इंडिया का और मध्य प्रदेश संदर्भ में क्या नया हो रहा है, इकोनॉमी इंडियन इकोनॉमी और एमपी में क्या नया, क्या चीज़ें जिससे मध्य प्रदेश में क्या स्टेटस। ये अगर बेसिक लेवल पे आप देखते चलें तो डेफिनेटली आप स्टडी करते हैं कि सब चीज़ को वर्ल्ड लेवल पे क्या है, इंडिया में क्या हो रहा है और मध्य प्रदेश में क्या स्पेशल। ये तीन के बीच तालमेल आपके दिमाग में बैठना चाहिए ताकि प्री मेंस इंटरव्यू में आप एक समझ रख के चल सकें, है ना। तो जो पहला पॉइंट था, पहला पेपर जिसमें जनरल स्टडीज़ था, इसमें ये चीज़ें रखी गई थी। जो सेकेंड पेपर है क्वालिफाइंग है, एप्टीट्यूड टेस्ट, जिसमें क्या क्या बातें हैं देख लें। पहला है बोधगम्यता, कंप्रीहेंशन। दरअसल ये सिंपल सा टॉपिक है जहां आपके कॉमन सेंस को चेक करने के लिए बात की जाती है और ये कॉमन सेंस चेक करने के लिए जो बोधगम्यता कंप्रीहेंशन है, जीवन शैली और प्रतिबल, काउंटर फोर्स, संचार कौशल या कम्युनिकेशन स्किल्स, तार्किक कौशलता, निर्णय, सामान्य मानसिक योग्यता, आधारभूत संख्यन और हिंदी भाषा। इसको भी अगर मैं थोड़ा ईजी कर दूं आपको समझने के लिए तो जो टॉपिक्स पढ़ना है maths, reasoning, decision making, communication skills और हिंदी, ये पांच टॉपिक हैं जिसको एलेबरेट करके इतना लंबा कर दिया गया। वरना तार्किक कौशल ये रीजनिंग का पार्ट है, बेसिक मैथ्स पढ़ना पड़ेगा जहां आधारभूत संख्यन आएगा, और हिंदी भाषा में बोधगम्यता शैली क्लास में लिख दिया दसवीं कक्षा का स्तर। दरअसल अगर ध्यान से देखा जाए तो पूरा का पूरा जो जनरल स्टडीज़ है ना वो टेंथ क्लास के लेवल तक ही है, कुछ करंट अफेयर्स जोड़ करके उसको इन्हेंस कर दिया जाता है। तो ये आपके प्रीलिम्स में आपकी उस योग्यता को दिखाता है जहां आप बेसिक चार ऑप्शन में से एक पहचान पाते हैं या नहीं। प्रीलिम्स का आपको आंसर नहीं देना होता, फिर से कह रहा हूँ, आपको सिर्फ चार सही में से एक आंसर पहचानना होता है। अब अगली बात आती है कि हम इसको किस प्रकार से आगे लेके चलेंगे।
तो कुछ क्लासेस जो आपके पास स्टार्ट हो रही हैं YouTube में लाइव रहेगा, आप देख सकते हैं, निःशुल्क है आपके लिए। और जो regular class pre mains interview complete करना चाहते हैं उनके लिए एप्लीकेशन में ये अवेलेबल होगा, तो आप कौटिल्य एकेडमी का ऐप डाउनलोड कीजिए और अगर एक क्लास कंटिन्यू करना चाहते हैं तो ऑप्शंस आपके पास हैं। प्रयास होगा जो टीम कौटिल्य है ये 360 डिग्री में जाकर जो जो आपको चयन में सहायक हो सकता है वो सारे प्रयास में आपके साथ चले। तो बात यह आती है कि हम क्या क्या करने वाले हैं। नंबर वन, टीम कौटिल्य की पहली जिम्मेदारी है आप तक इन सिलेबस की चीज़ों के एक क्लासिक या फिर कहें एक स्तरीय नोट्स तो आप तक पहुंचाना, क्योंकि नोट्स जब आप स्टडी करते हैं, समझते हैं, तब आंसर देने की स्थिति बनती है, चाहे प्रीलिम्स में हो या मेंस में। नोट सही हो जाए तो उसको सही तरीके से डिस्क्राइब करना, समझाना, ताकि आपको याद करने में रटंत विद्या पर न जाते हुए अंडरस्टैंडिंग डेवलप करनी पड़े। और अगर समझा हुआ है तो फिर एक बार चेक करना कि क्या टेस्ट पेपर के माध्यम से आप अपने आप को प्रूव कर पा रहे हैं कि जो आपको समझाया गया वो आपकी अंडरस्टैंडिंग कहाँ तक डेवलप हो पाई, आप उसका आंसर प्रॉपर कर पा रहे हैं या नहीं। तो इन तीनों लेवल पे जो टीम कौटिल्य है अलग अलग तरीके से काम करते हैं। हमारे एक्सपर्ट्स हमेशा आपके साथ रहेंगे। एक टीम का काम है सिर्फ नोट्स तैयार करना और डेली बेसिस पे आपको करंट अफेयर्स आधारित उस नोट्स को, करंट अफेयर्स में क्या क्या, फिर से मैं कह रहा हूँ मैं, साइंस में आज नया क्या हुआ, पॉलिटी में आज नया क्या हुआ, जियोग्राफी में आज नई घटनाएं क्या थी, ये सारी चीज़ें आप तक पहुँचाई जाती हैं डेली। सुबह एक टीम पूरी की पूरे सिर्फ इस पर काम कर रही है कि न्यूज़पेपर में आज के महत्वपूर्ण घटनाक्रम क्या थे, उन घटनाक्रमों का एग्जाम ओरिएंटेशन कहाँ होगा और वो आप तक कट शॉर्ट करके पहुंचा दिया जाए ताकि जब आप उसको स्टडी करें तो एग्जाम के लिए प्रिपेयर हो सकें। दूसरा काम क्या है, क्लास में टीचर्स आपके साथ उन टॉपिक्स को लेकर डिस्कशन करते हुए लगातार सिलेबस, सिलेबस में आने वाले क्वेश्चंस, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, आगे के संभावित प्रश्न, इन विषयों पर लगातार बात करें ताकि आपका जो टॉपिक है वो एग्जाम ओरिएंटेड हो जाए। एक बात समझें कि जो सिलेबस में टॉपिक्स हैं ये इतने वास्ट हैं कि एक स्टूडेंट को पढ़ने में अगर कोई हिस्ट्री ही पढ़ता है तो 10 साल स्कूल में, 2 साल इलेवन ट्वेल्थ, 3 साल कॉलेज में, और अगर फिर चलो पीजी कर लिया 2 साल, तो टोटल 12, 15, 17 साल पढ़ने के बाद भी कोई हिस्ट्री का मास्टर नहीं बन सकता। वहीं आपके पास चुनौती है, अगर आपने हिस्ट्री नहीं भी पढ़ा है, टेंथ के बाद सब साइंस ले लिया था, लेकिन आपको वापस से हिस्ट्री पढ़ के अपने आप को एग्जाम के लिए तैयार करना पड़ेगा। और ये तभी पॉसिबल है जब आप कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी, नॉलेज ओरिएंटेड ना होते हुए एग्जाम ओरिएंटेड हो जाएं। आपको सारे विषयों का ज्ञान नहीं चाहिए, बस इतनी समझ चाहिए कि आप क्वेश्चन का सॉल्व करते हुए एग्जाम के लिए अपने आप को तैयार कर पाएँ। और ये तैयारी टीम कौटिल्य आपके साथ है। तो फिर मैं कह रहा हूँ कि नोट्स के माध्यम से, टीचर्स के माध्यम से आपको समझाना, और लास्ट जो क्वेश्चन पेपर्स हैं वो इस लेवल पे निकाले जाएं ताकि आपको एक्चुअल एग्जाम का फीलिंग दे सकें। कौटिल्य एकेडमी के जो टेस्ट हैं उसी लेवल पे होते हैं जहां आपको एमपी में रैंकिंग देकर आपको आपका स्टेटस बता दिया जाता है। कहीं कमियां हो तो सुधार करें और उस चीज़ को लगातार काम करते चलें। तो प्रीलिम्स की बात आज मैंने की है। नेक्स्ट किसी क्लास में मेंस के सिलेबस को एनालाइज करेंगे और मेंस की स्ट्रेटेजी पे बात करेंगे। तो आज की क्लास को यहाँ विराम देता हूँ। नेक्स्ट सेशन में आपसे फिर रूबरू होंगे। तब तक के लिए जो बातें हैं एक बार निकाल लीजिए। कोई क्वेश्चन हो तो आप उसमें डाल सकते हैं, मैं क्वेश्चन का आंसर आपको रिटर्न वे में दे दूंगा। तो क्वेश्चन आंसर की ये परंपरा, ये गुरु शिष्य परंपरा का आधार है, तो अपने प्रश्न पूछिए ताकि आपको आंसर मिल सके। हमारी शुभकामनाएं।
कमेंट्स का रिप्लाई।